Hello friends, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज के इस Video Lecture में हम लोग बात करेंगे pal system के बारे में, ठीक है। इससे पहले हम लोग देखा था एनटीएससी के बारे में, नेशनल टेलीविज़न सिस्टम कमेटी के बारे में पिछले Video Lecture में हमने देखा था, ठीक है। तो इस Video Lecture में हम लोग बात करेंगे pal system के बारे में। pal system क्या होता है? एक जो कलर टीवी स्टैंडर्ड होता है, ठीक है। कलर टीवी एक स्टैंडर्ड होता है pal system, जो कि आज भारत में भी यही यूज हो रहा है pal system, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग बेसिक देखेंगे, इसका फेजर डायग्राम देखेंगे, बहुत सारा नॉलेज इस Video Lecture में आपको मिलेगा, ठीक है। तो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पॉर्टेंट है pal system, ठीक है। तो एक एक पॉइंट को हम लोग बहुत बारीकी से समझेंगे, बहुत आसान भाषा में समझेंगे। वीडियो देखने के बाद आपका सारा टॉपिक क्लियर हो जाएगा कैसे कैसे हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग हम लोग देखते हैं इसका फुल फॉर्म क्या होता है, pal system का फुल फॉर्म क्या होता है, PAL का फुल फॉर्म क्या होता है, फेज अल्टरनेशन बाय लाइन, ठीक है। कहीं कहीं विथ लाइन भी दे देता है, तो उसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। तो आपको यही याद करना है, फेज अल्टरनेशन बाय लाइन। इसको कब इंट्रोड्यूस किया गया था? उन्नीस सौ बासठ में, ठीक है। जो pal system है उसको कब इंट्रोड्यूस किया गया था? उन्नीस सौ बासठ में, ठीक है। यूरोपियन कलर सिस्टम स्टैंडर्ड होता है, जो pal system होता है वो यूरोपियन कलर सिस्टम स्टैंडर्ड होता है, ठीक है, यूरोपियन होता है, ठीक है। इसके बाद I and Q signal are not generated. हमने जो एनटीएससी सिस्टम पढ़ा था उसमें क्या था, दो सिग्नल जनरेट कर रहे थे, आई और क्यू सिग्नल, जो कि वेटेड सिग्नल था उसको जनरेट कर रहे थे एनटीएससी में। लेकिन इसमें क्या होगा, इसमें हम आई और क्यू सिग्नल को नहीं जनरेट करेंगे, क्योंकि जैसे हम लोग आई और क्यू सिग्नल को जनरेट कर रहे थे तो एनटीएससी में फेज एरर आ जा रहा था, ठीक है। तो इस जो pal system है उसमें क्या किया गया, एनटीएससी को थोड़ा सा मॉडिफाई किया गया। तो इसमें क्या है, क्या है कि यू और वी सिग्नल को जनरेट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, but R minus Y and B minus Y are use as chroma signal after weighting, ठीक है। अगला point, V B minus Y and R minus Y are called U और वी रिस्पेक्टली। तो लगभग जो वी होगा वो बी माइनस वाई कहलाएगा, ठीक है। जो यू होगा R minus Y, B minus Y और जो वी होगा आर माइनस वाई। यहाँ पे जो बी है वो ब्लू है और जो आर है वो रेड है। यहाँ पे ग्रीन का यूज़ नहीं करते हैं क्योंकि इसी इसी की हेल्प से हम लोग ग्रीन भी प्राप्त करते हैं, इसलिए हम लोग ग्रीन का इसमें यूज़ नहीं करते हैं। आपने देखा देखा होगा एनटीएससी में भी इन्हीं दोनों का यूज़ कर रहे थे, B minus Y, R minus Y, ठीक है। जी का यूज़ हम लोग नहीं करते हैं क्योंकि इन्हीं की हेल्प से हम लोग जी जो ग्रीन सिग्नल है उसको पा सकते हैं। तो यहाँ पे इसको आपको एग्जाम में लिखना बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पे u जो है इक्वल टू होता है zero point four nine three bracket में b minus Y, ठीक है। और जो v होता है इक्वल टू होता है zero point eight seven seven, ठीक है, zero point eight seven seven bracket में r minus Y, ठीक है। तो इसको एग्जाम में बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको लिखना ही होगा, ठीक है। तो u equal to कितना होगा zero point four nine three b minus y, v equal to कितना होगा zero point eight seven seven r minus y. तो आप लोग के दिमाग में एक क्वेश्चन आ रहा होगा सिर्फ कहाँ से आया है सब, ठीक है। तो इसका डेरिवेशन होता है, इतना अंदर हम लोग को जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सिर्फ इस, इसको याद कर लेना है दोनों लाइन को, ठीक है। कितना इतना इसका वैल्यू होता है, u का वैल्यू इतना होता है, v का वैल्यू इतना होता है, ठीक है। अगला पॉइंट हम लोग देखते हैं, in PAL system compatible with European six two five line monochrome standard. तो एनटीएससी में हम लोग, हम लोग देखे थे कि जो यहाँ पे मोनोक्रोम स्टैंडर्ड था वो कितना था, फाइव टू फाइव लाइन था, ठीक है। वो भी कौन सा, अमेरिकन, ठीक है। अमेरिकन के फाइव टू फाइव लाइन से मोनोक्रोम सिस्टम स्टैंडर्ड था उसमें एनटीएससी में। लेकिन जो पाल है उसमें क्या हो गया, यूरोपियन हो गया, वो भी कितना लाइन हो गया, सिक्स टू फाइव, मतलब यहाँ पे जो टू, फाइव टू फाइव था उसमें सौ इंक्रीज हो गया, ठीक है। तो सिक्स टू फाइव लाइन इसमें मोनोक्रोम स्टैंडर्ड हो गया, ये हो गया आपका कंपेटेबल हो गया यूरोपियन से, ठीक है, जो pal system था। इसके बाद जो हम लोग का टॉपिक है, in this system the weighted colour difference signal are called U और वी सिग्नल. जो वेटेड कलर डिफरेंस सिग्नल है मतलब आर माइनस वाई और बी माइनस वाई, यही आपके क्या है, वेटेड कलर डिफरेंस सिग्नल है, ठीक है। इन्हीं की हेल्प से हम लोग वी और you signal को जनरेट कर देंगे, ठीक है। अगला पॉइंट है, they maintain a phase difference of 90 degree between each other, ठीक है। यही जो वी और यू है वो एक दूसरे से 90 डिग्री के फेज डिफरेंस को मेंटेन करेंगे, ठीक है। On one scanning line V is plus 90 degree away from U and on the next line it is minus 90 degree from U. तो यहाँ पे क्या है कि जैसे ही फर्स्ट स्कैनिंग होगा, ठीक है, स्कैनिंग जो फर्स्ट लाइन है उसमें क्या होगा, V is 90 degree plus में होगा, ठीक है, किससे, V से। और वहीं पे जब नेक्स्ट लाइन में स्कैनिंग होगा तो यहाँ पे जो V होगा वो माइनस नाइन्टी डिग्री होगा, किससे, U से, ठीक है। इसमें यही अंतर है, जो फर्स्ट लाइन में स्कैनिंग होगा तो V जो सिग्नल होगा, ठीक है, वो 90 डिग्री होगा, प्लस 90 डिग्री होगा, किससे, U signal से। और जब सेकंड लाइन में इस पे स्कैनिंग होगा तो यहाँ पे जो V signal है वो माइनस नाइन्टी डिग्री होगा, किससे, V signal से, U signal से, सॉरी, ठीक है।
अगला पॉइंट जो है, thus both signal are present simultaneously on each line but with difference phase difference, ठीक है, डिफरेंट फेज डिफरेंस। इसमें क्या होता है, जो दोनों सिग्नल हैं, ठीक है, जो दोनों सिग्नल है यू और वी जो सिग्नल है वो एक ही समय पे उपलब्ध होते हैं, ठीक है। प्रत्येक लाइन में एक समय पर एक जो दोनों सिग्नल होते हैं वो एक ही समय पर लाइन में उपलब्ध होते हैं, लेकिन इनका जो डिफरेंट फेज डिफरेंस होता है, ठीक है, फेज डिफरेंस इनका अलग अलग होता है, ठीक है। अभी हमने देखा है कि यहाँ पे फर्स्ट लाइन में वी जो होगा प्लस नाइन्टी डिग्री होगा वी से, यू से, और जो सेकंड लाइन में वी होगा और माइनस नाइन्टी डिग्री होगा यू से, ठीक है। अगला पॉइंट है, this eliminates phase error automatically automatically. तो pal system का यही यही एडवांटेज है कि जो एन टी एस सी का डिसएडवांटेज था, फेज जो एरर जनरेट हो जा रहा था, इसमें पाल जो सिस्टम है उसमें ऑटोमेटिकली वो ख़त्म हो जा रहा है, एलिमिनेट्स हो जा रहा है, ठीक है, फेज एरर। अगला point, due to requirement of automatic phase changing switch. तो इसमें क्या था कि हम लोग ऑटोमेटिक फेज चेंजिंग स्विच का यूज़ करते हैं, ठीक है, रिक्वायरमेंट होता है इसमें, जिसके कारण से फेज एरर समाप्त हो जाता है ऑटोमेटिक, ठीक है। अगला point, PAL system is costly than N T S C system. तो ये आपका डिसएडवांटेज हो गया कि जो pal system है वो कॉस्टली होता है एन टी एस सी से, लेकिन इसमें फेज एरर जो होते हैं pal system में उसको समाप्त कर दिया जाता है। Modulation is A M S C type as in N T S C. N T S C system में जो हम लोग मॉडुलेशन तकनीक यूज़ कर रहे थे, A M S C amplitude modulation suppress carrier type का जो मॉडुलेशन हम लोग यूज़ कर रहे थे, वही मॉडुलेशन इसमें भी यूज़ करेंगे pal system में भी, ठीक है। तो हमने पिछले Video Lecture में बताया था कि जो pal system होता है वो भारत में भी लागू है, ठीक है। भारत में जो स्टैंडर्ड है, कलर टेलीविजन स्टैंडर्ड है, वो pal system ही है, मतलब six to five line monochrome standard के इक्वल ही है, ठीक है। तो इंडिया यूजेज pal system, अभी भी जो समय चल रहा है इसमें जो इंडिया है, जो हम लोग का भारत है, वो pal system को ही यूज कर रहा है, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं कि जो वी सिग्नल और यू सिग्नल है उसमें कैसे फेज जो चेंजेज है कैसे चेंज हो रहा है। मैंने बताया है कि फर्स्ट लाइन में जो होता है वो मान लेते हैं जो वी सिग्नल है वो माइनस प्लस नाइन्टी डिग्री है, ठीक है, यू से। यहीं पे जो सेकंड सेकंड लाइन में है, जो फर्स्ट लाइन स्कैनिंग होगा तो वी जो होगा वो प्लस नाइन्टी डिग्री होगा यू से। वहीं पे जब सेकंड लाइन की स्कैनिंग होगी तो जो वी होगा, ठीक है, जो वी होगा वो माइनस नाइन्टी डिग्री का फेज में होगा, ठीक है। तो इस तरह से इसकी स्कैनिंग होगी, फर्स्ट स्कैनिंग, फर्स्ट लाइन की स्कैनिंग होगी, फिर सेकंड लाइन की स्कैनिंग होगी। तो इसमें क्या था कि इसका फेजर डायग्राम कुछ आता है, इसको बोलते हैं फेजर डायग्राम, ठीक है। pal का फेजर डायग्राम अगर बनाना है आपको तो इस तरह से बना सकते हैं, एग्जाम में भी बना देंगे आप तो बहुत अच्छा नंबर आपको मिलने वाला है। तो इस एक्सिस पे आप देख सकते हैं कि वी सिग्नल है, ठीक है, वी सिग्नल इस एक्सिस पे है और इस एक्सिस पे यू सिग्नल है, और इसका जो रिजल्टेंट है वो सी है मान लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो वी सिग्नल है और यू सिग्नल है इसके बीच में क्या है, रिजल्टेंट है सी सिग्नल, ठीक है। तो इन दोनों के बीच का जो एंगल है वो 90 डिग्री है, ठीक है। तो फर्स्ट लाइन है, मान लेते हैं लाइन एन या फिर लास्ट, यहीं पे जो हम लोग सेकंड लाइन की स्कैनिंग करते हैं, मान लेते हैं फर्स्ट लाइन की स्कैनिंग हो गया। अब सेकंड लाइन की स्कैनिंग कैसे करेंगे, तो लाइन एन प्लस वन हो जाएगा, एक इसमें ऐड हो जाएगा तो सेकंड लाइन की स्कैनिंग होगा। तो यहाँ पे क्या होगा, इस एक्सिस पे आपका we you हो जाएगा और इधर आपका माइनस we हो जाएगा, क्योंकि जो सेकंड लाइन में स्कैनिंग होती है वो जो वी होता है माइनस नाइन्टी डिग्री में होता है, तो माइनस में वी हो जाएगा, ठीक है। तो इन दोनों का जो रिजल्टेंट होगा वो सी होगा, माइनस we और यू का जो रिजल्टेंट होगा सिग्नल वो सी हो जाएगा यहाँ पे, और इन दोनों का जो बीच का एंगल है वो भी 90 डिग्री हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप कि जो वी और यू सिग्नल है यहाँ पे वो प्लस नाइन्टी में है, और यहाँ पे यू और जो v minus we signal है, ठीक है, यहाँ पे माइनस नाइन्टी डिग्री में है, ठीक है, यहाँ पे माइनस नाइन्टी डिग्री में है। तो फर्स्ट लाइन में स्कैनिंग इस तरह से होगी 90 डिग्री में, और इधर क्या हो जाएगा आपका माइनस नाइन्टी डिग्री में होगा सेकंड लाइन में, ठीक है। इसका एक फार्मूला आता है, क्योंकि जो फार्मूला है आप अगर एग्जाम में लिख लेते हैं तो बहुत ही इफेक्ट पड़ता है उससे। जो टीचर कॉपी चेक करेंगे उसमें देखेंगे कि आपने कुछ फार्मूला लिखा है, ठीक है, तो उससे आपका नंबर बढ़ सकता है। तो यहाँ पे ये मत पूछिएगा कि आप सर कहाँ से ये फार्मूला आया, सिर्फ इसको लिख देना है। इसका डेरिवेशन होता है लंबा, लेकिन हम लोगों के कोर्स में नहीं है कि इसका डेरिवेशन किया जाए, ठीक है, लेंदी हो जाएगा। तो इसका फार्मूला है, बहुत ही छोटा सा फंडा है कि इसके सीधा सीधा फार्मूला लिख देना है। तो सी pal इक्वल टू हो जाएगा, यहाँ पे जो सी है रिजल्टेंट है, ठीक है, तो इसका जो रिजल्टेंट pal, pal जो सिस्टम है उसका रिजल्टेंट सिग्नल जो है C, C pal equal to हो जाएगा U sine omega S T plus minus V sine omega S T हो जाएगा, ठीक है, एक फार्मूला हो गया। इक्वल टू हो जाएगा रूट में U square plus V square sine omega T plus Q, Q या थीटा मान सकते हैं, थीटा ही है, ठीक है। तो ये फार्मूला हो गया आपका। और एक और फार्मूला आता है यहाँ पे जो थीटा है उसका, तो थीटा इक्वल टू हो जाता है tan inverse V upon U हो जाता है, ठीक है। ये फार्मूला होता है, इसको आपको एग्जाम में अगर याद है तो सीधे सीधे लिख ले, लिख देंगे एग्जाम में, तो इससे क्या होगा आपका नंबर बढ़ सकता है, ठीक है।
अब हम लोग देखते हैं pal बस्ट, ठीक है। तो इसका भी एक इस तरह से फेजर डायग्राम है, ये भी आप मान सकते हैं कि फेजर डायग्राम है, इसको pal बस्ट कहते हैं, B U R S T burst, ठीक है। तो इस एक्सिस पे मैंने बताया है कि आपको V प्लस वी सिग्नल है, इस एक्सिस पे माइनस वी है, इस एक्सिस पे आपका यहाँ पे प्लस वी है, प्लस यू है, यहाँ पे माइनस यू है, ठीक है। यहाँ पे जो प्लस वी है आर माइनस वाई लाइन में है, और जो माइनस वी है यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे प्लस यू है, बी माइनस वाई लाइन में है, ठीक है। इन्हीं दोनों को ध्यान देना है कि जो वी है आर माइनस वाई लाइन में है, जो यू है वो बी माइनस वाई लाइन में है, ठीक है। तो इस इन दोनों का रिजल्टेंट जो होगा, यहाँ पे देख सकते हैं ये दोनों का रिजल्टेंट है, माइनस यू और वी का रिजल्टेंट ए वाला है, ठीक है। और यहाँ पे क्या है, रिजल्ट, जो रिजल्टेंट है burst phase for first line, first line के लिए जब स्कैनिंग फर्स्ट लाइन की स्कैनिंग होगी तो यह इस तरह से होगा इसका ग्राफ, ठीक है। माइनस जो यू है उससे 45 डिग्री के एंगल पे होगा, ठीक है। और जब सेकंड लाइन का स्कैनिंग होगा तो जो रिजल्टेंट वर्स्ट है वो कुछ इस तरह से आएगा, ठीक है। यहाँ पे जो माइनस यू, माइनस यू है उससे भी यहाँ पे ट्वेंटी फाइव, पैंतालीस डिग्री के एंगल पे होगा, ठीक है। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, रिजल्टेंट बस्ट, इसको और इसको, ठीक है। यहाँ का जो इसका कंपोनेंट होगा इसको क्या बोलेंगे, बी अपान रूट में टू, वी कंपोनेंट लाइन एन में। जब फर्स्ट लाइन की स्कैनिंग होगी तो बी अपान रूट में टू हो जाएगा, और जो उसका अगला जो नेक्स्ट लाइन है उसकी जब स्कैनिंग होगा तो यहाँ पे भी वही हो जाएगा, बी अपान रूट में टू, ठीक है। इसी को क्या बोलते हैं, pal वेस्ट, pal वेस्ट बोलते हैं। इस फिगर को आप एग्जाम में बना लेंगे तो भी बहुत अच्छा रहेगा, ठीक है। कि जो pal system है किस प्रकार से फेज एरर को समाप्त कर दे रहा है, फिगर से समझेंगे बहुत ही आसानी से आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो एन टी एस सी में देखा, हमने देखा था कि उसमें फेज एरर आ रहा था, और हमने इसमें पढ़ा है pal जो सिस्टम पढ़ रहे हैं उसमें पढ़े हैं हम कि इसमें जो फेज एरर होते हैं वो समाप्त कर दिए जाते हैं। तो कैसे समाप्त करते हैं, जो pal system होता है कैसे फेज एरर को समाप्त करता है, इसको हम लोग समझते हैं। तो फर्स्ट फिगर में आप देख सकते हैं लाइन एन में पहली लाइन की जब स्कैनिंग होगी तो इस एक्सिस पे आपका प्लस वी है, इस एक्सिस पे प्लस यू है, ठीक है। और यहाँ पे जो इसका रिजल्टेंट है ओ आर है, ठीक है। यहाँ पे जो वी है वी ए है, यहाँ पे यू ए है, ठीक है। मान लेते हैं यहाँ पे कुछ फेज डिफरेंस आ गया जिसको बोल रहे हैं डेल, ठीक है। यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है ए वाला जो दिखाई दे रहा है उतना फेज डिफरेंस आ गया, ठीक है। यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है एंगल वो डेल है, ठीक है। डेल मतलब क्या है, फेज एरर है, ठीक है। इस फिगर में मान लेते हैं कि यहाँ पे फेज एरर आ गया। इसी को जो हम लोग दूसरे लाइन में स्कैनिंग करेंगे तब क्या होगा, तो मान लेते हैं इस वाले पे माइनस वी है, इस वाले पे यू है, ठीक है। इसका रिजल्टेंट क्या है, आर है, ठीक है। और यहाँ से मान लेते हैं जो यहाँ का फेज एरर है वो भी डेल है, ठीक है। यहाँ से जो फेज एरर आ रहा है उसका जो रिजल्टेंट है आई टू है, ठीक है। और इसका जो फेज एरर आ रहा था उसका जो रिजल्टेंट था आर था, आर वन था, ठीक है। तो यहाँ पे मान सकते हैं कि यहाँ पे जो फेज एरर है वो भी डेल है, ठीक है। तो इन दोनों में हम लोग देख रहे हैं कि पहली लाइन की जब स्कैनिंग हो रही है तो इसमें फेज एरर डेल, डेल आ रहा है, दूसरे लाइन की स्कैनिंग में फेज एरर आ रहा है। तो इन दोनों का जब रिजल्टेंट निकालेंगे हम लोग तो जो इसका फेज एरर है दोनों का जो डेल है वो एक दूसरे से कैंसिल आउट हो जाते हैं। कैसे, इस फिगर से समझते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आपका यू है, इस एक्सिस पे आपका प्लस we है। इसमें क्या होगा कि यहाँ पे ए वाला जो सिग्नल है वो आर है आपका, ओरिजिनल सिग्नल जो था इसमें आर वाला, ठीक है। यहाँ पे क्या है, आर वन है, जो फेज डिफरेंस आ रहा था उसका जो सिग्नल है आर वन हो जा रहा था, और यहाँ पे are to जो यहाँ पे डिफरेंस आ रहा था ए वाला वो are to हो गया। तो यहाँ पे क्या है कि ये आपका एंगल डेल है, ये आपका एंगल डेल है, तो एक दूसरे से कैंसिल आउट हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो डेल होता है वो माइनस हो जाता है डेल से, तो यहाँ पे जीरो हो जाता है फेज डिफरेंस, ठीक है। इस कारण से जब डेल माइनस डेल हो जाएगा तो जीरो हो जाएगा, तो इसके कारण से यहाँ से फेज डिफरेंस समाप्त हो जाएंगे, ठीक है। तो यही होता है इसका कारण, कैसे कैंसिलेशन कैंसिल करता है फेज एरर को pal system, इसी तरह से कैंसिल कर देता है। अब हम लोग समझते हैं V signal and V, uh, U signal and V signal bandwidth is limited to 1.3 mega megahertz. तो जो pal system होता है उसका जो we signal और you signal का बैंडविड्थ होता है वो लिमिटेड होता है, किसके बीच में, 1.3 मेगाहर्ट्ज के बीच में लिमिटेड होता है, ठीक है। इसको भी आप लिख सकते हैं। In this colour sub carrier frequency in 4.43 megahertz. अगर हम लोग बात कर रहे हैं pal system में तो इसमें जो कलर सब कैरियर फ्रीक्वेंसी होता है वो कितना होता है, 4.43 मेगाहर्ट्ज होता है, ठीक हो। ये तो हो गया आपका pal system. लोग देखते हैं कि जो pal system है उसका क्या डिसएडवांटेज है और क्या एडवांटेज है, क्या मेरिट है और क्या डिमेरिट है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे इसका मेरिट, क्योंकि कोई भी सिस्टम है, कोई भी चीज़ है तो उसका कुछ मेरिट होगा और कुछ डीमेरिट होगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं इसमें जो pal system है उसका मेरिट क्या है। तो सबसे पहला मेरिट क्या है, नो फेज एरर। हमने देखा है कि इस प्रकार से pal system फेज को समाप्त कर दे रहा था, फेज एरर को समाप्त कर दे रहा था, तो इसमें फेज एरर नहीं होते हैं। नो हुई एरर, इसमें भी किसी प्रकार के ह्यूमन को जो एरर होते हैं वो नहीं होते हैं। जैसे pal डी तकनीक जिसमें डीले सर्किट लगाकर दो लाइंस की एवरेजिंग की जाती है, तो इसी को बोलते हैं हुई एरर, ठीक है। नो मैनुअल हुई कंट्रोल, इसमें भी किसी प्रकार की मैनुअल हुई कंट्रोल की ज़रूरत नहीं होती है pal system में, ठीक है। अब हम लोग देखते हैं इसका डिसएडवांटेज क्या है। डी में तो pal system का जो डिमेरिट है उसमें सबसे पहला पॉइंट है high complicated with respect to NTSC. तो एनटीएससी जो सिस्टम था उससे कॉम्प्लिकेटेड होता है, ठीक है, उससे ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड होता है कौन, pal system. सर्किट कॉम्प्लेक्स होता है, pal system का जो सर्किट होता है कॉम्प्लेक्स होता है, ठीक है। High costly of receiver, PAL system का जो रिसीवर होता है वो भी कॉस्टली होता है और एक्सपेंसिव होते हैं, मतलब महंगा होते हैं, ठीक है। तो ये सारे आपके इसमें हम लोग का बचा हुआ है pal receiver. pal receiver को हम लोग अगले वीडियो में कवर करेंगे, वो बहुत ही इजी है। मेरे पास एक फिगर है pal receiver का, बहुत ही आसान तरीके से उसको हम हम आपको समझा देंगे pal receiver क्या होता है। उस pal receiver के बाद हम लोग जो टॉपिक है।